सबसे पहले तमाम सुनने और देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम, आदाब। और आज का टॉपिक मेरा है demolition. जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज पहले गुजरात के अंदर जो है डोज़र लगाया गया था और जब हम यहाँ सुनते थे कि गुजरात के अंदर जो है डोज़र चलाया गया तो हमें यकीन तक नहीं हो रहा था। जी हाँ, हमें यकीन तक नहीं हो रहा था कि डोज़र भी चलेंगे मकानों के ऊपर, लेकिन आज वो दिन दूर नहीं, आज वो दिन दूर नहीं, आज Jammu and Kashmir के अंदर भी डोज़र चलाया जा रहा है। क्या Jammu and Kashmir के अंदर जब पहले दफ़ा 370 और 35 ए को तोड़ा गया, उस वक़्त यही बताया जा रहा था कि दफ़ा 370 और 35 ए को वापस दिया जाएगा, लेकिन अब यह बताया जा रहा है कि अब किसी भी अंदाज में दफ़ा 370 और 35 ए वापस नहीं मिलेगा। मकानों को गिराया जा रहा है, गरीब अवाम को टारगेट किया जा रहा है और गरीब सड़कों पे आके जो है रो रहे हैं। आपको याद होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यह कहा था कि बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ, ये सबको याद होगा। लेकिन आज वही बेटियां रोडों पे आके रो रही है अपने आशियानों के लिए, अपने उन घरों के लिए। क्या इसी तरह से बेटी बच सकती है और इसी तरह से हम बेटी को पढ़ा सकते हैं? सड़कों पे आके हमारी बेटियां आके रोए, हमारा परिवार सड़कों पे आकर रोए। ये तो आप अपने आंखों से देख रहे हैं, आपने पहले भी ये देखा होगा और ये हमने बार बार सुना है, सबका साथ सबका विकास, लेकिन वही नारा आज उलट फेर हम पे जो है वारिद हो रहा है, सबका साथ और सबका सत्यानाश। यही सत्यानाश है ना, इससे ज़्यादा क्या सत्यानाश होगा। एक गरीब के को 50 या 60 साल लगे होते हैं अपना आशियाना बनाने में, अपना घर बनाने में, 2 या 4 कमरे बनाने में, उसी का घर अब 70 साल के बाद जो है तोड़ा जा रहा है। उसकी फैमिली, उसके बच्चे रोडों पर आके अब रो रहे हैं, अपना अपना घर भी नहीं है। तो इसी तरह से विकास होगा? पढ़ाई किस चीज़ की, विकास किस चीज़ का, डेवलपमेंट किस चीज़ की? जहां बनाने चाहिए थे वहां गिरा रहे हैं, जहां बनाने चाहिए थे वहां गिरा रहे हैं।
क्या कुछ समझ में आती नहीं है। बच्चों को तालीम देंगे और हमारे बच्चे जो पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद कुछ बनेंगे और अपना रोज़ी रोटी कमाएंगे। अब रोज़ी रोटी कमाने के लिए तो आशियाना ज़रूरी है, घर होना तो ज़रूरी है, चाहे मुलाजिम हो, चाहे गरीब हो, चाहे अमीर हो, कुछ भी हो, लेकिन उसका घर होना ज़रूरी है। अब अगर घर ही नहीं तो मुलाजमत को क्या करना है? अब अगर घर ही नहीं तो मज़दूर दिन में काम करने जाता, लेकिन शाम को आकर वो किस जगह बैठ के खाएगा? अब उसको वो टेंशन अलग है, उसके बच्चे रोडों पर आ चुके हैं। ये समझने की ज़रूरत है। आप भी ये सोचकर हैरान होते होंगे, आज हम कश्मीर में देख रहे हैं, आज हम जम्मू में देख रहे हैं, ये कोई जगह इनको नहीं छोड़नी है। हर एक का घर ये तोड़ेंगे। अगर तोड़ते हैं तो गरीब का ही तोड़ेंगे, सबसे पहले गरीब का तोड़ते हैं, वो अमीर जो है वो अपनी जगह बैठे हैं। फिर हम कहाँ जाएं? लेकिन दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, पस्त होने की ज़रूरत नहीं है। जो कुछ करता है वो अल्लाह करता है और करने और धरने वाली ज़ात अल्लाह की है। जो अल्लाह करेगा वही होगा। अल्लाह के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिलता। अल्लाह के बगैर हमारे मकानों को कोई गिरा भी नहीं सकता। और अगर आप चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।